अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in this video. हमने पहले भी बात की थी कि हम आपके लिए कुछ पैनल डिस्कशंस लेकर आएंगे ताकि आप थ्योरी के साथ साथ ये भी जान पाएँ कि Entrepreneurship और उससे रिलेटेड जितनी भी फील्ड स्टडीज़ हैं उसमें क्या हो रहा है। अगर आपको याद हो तो हमने पहली वीडियो में ये बात की थी कि जब भी आप किसी से ये बात करेंगे कि आप Entrepreneurship पढ़ रहे हैं तो आपसे सभी एक ही सवाल करेंगे कि क्या Entrepreneurship भी पढ़ के करनी आती है। फिर आपको याद होगा कि हमने एक डिस्कशन की थी नेचर एंड नर्चर की कि हो सकता है कि आप बॉर्न बहुत अच्छे जीनियस एंटरप्रेन्योर हों या एक बहुत अच्छे आर्टिस्ट हों, मगर आपको मेंटोर की ज़रूरत रहती है। आज की जो हमारी डिस्कशन है बेसिकली ये इसी बारे में है और टॉपिक जो हमारे डिस्कशन का यही होगा कि entrepreneurs are born और they can be made, because आपको इस मामले में बहुत से लोग कंफ्यूज करते रहेंगे कि Entrepreneurship या तो आपकी फैमिली में नहीं है या आपके मिजाज में नहीं है, तो आप एंटरप्रेन्योर क्यों बनना चाहते हैं। इस डिस्कशन पे बात करने के लिए, इस टॉपिक पे बात करने के लिए आज हम अपने स्टूडियोज़ में बुलाया है सबसे पहले आमना गुल को। आमना गुल एक एंटरप्रेन्योर हैं and she is from the gems and jewellery industry. उसके साथ साथ हमने बुलाया है मोहम्मद रिजवान सलीम को, he is an academician, और हमने बुलाया है मोहम्मद ज़हीर को, he is also an academician. हम बारी बारी इनसे राय लेंगे कि इनकी राय में क्या Entrepreneurship सीखी जा सकती है कि ये एक बॉर्न टैलेंट है। तो आइए इनसे पूछते हैं। जी ज़हीर साहब, आपसे शुरू करते हैं। आपकी क्या राय है, entrepreneurs are born और they can be made?
मेरी ज़ाती राय तो ये है कि entrepreneurs are born, और ये पढ़ के करने की बातें नहीं होती। यू हाँ, आपके अंदर पहले से ही ये टैलेंट मौजूद हो। अब आप देखिए ना, जितनी भी बड़ी मिसालें हैं दुनिया में, आप मार्क जुकरबर्ग को ले लें, आप स्टीव जॉब्स को ले लें, आप बिल गेट्स को ले लें, आप पाकिस्तान में मियाँ मंशा को ले लें, ये लोग पहले एंटरप्रेन्योर्स थे और इन लोगों ने, इनके अंदर एक इनबिल्ट टैलेंट था। इनबिल्ट टैलेंट का होना बड़ा ज़रूरी है। अगर ये नहीं है, देखिए एंटरप्रेन्योर्स में दो चीज़ें होती हैं, एक they are risk takers और they are innovators. उनके अंदर इनोवेशन और रिस्क टेकिंग की ख़ास सलाहियत होती है जो हर आदमी में नहीं है। और अगर ये सलाहियत ही नहीं है तो आप चाहे बंदे को Entrepreneurship में पीएचडी करवा दें, वो आपको Entrepreneurship पढ़ा तो देगा, वो बना नहीं सकता। तो इसके लिए मेरी ज़ाती राय ये है कि entrepreneurs are born, they are not made.
They can not be made.
They can not be made unless there is some some talent there.
ठीक।
आप उसको नर्चर कर सकते हैं, उसको उसको बेहतर तरीके से निखार सकते हैं, मगर आप उसको बना नहीं सकते बाय एनी मीन्स। अब आप उसको नर्चर नहीं कर सकते कि तुम एंटरप्रेन्योर बन जाओ।
ठीक, यानी आपका ख्याल ये है कि रॉ टैलेंट होना ज़रूरी है।
यस,
ठीक है, अदरवाइज़ अगर आप किसी को सिर्फ ट्रेनिंग्स दे दें या उसको एंटरप्रेन्योरियल एजुकेशन दे दें, एंटरप्रेन्योर बनना मुश्किल है कि जब तक कि एक नेचुरल उसके अंदर टैलेंट नहीं पाया जाता।
बेशक, और ये बड़ा ज़रूरी है।
ठीक हो गया। रिजवान साहब आपकी तरफ आते हैं, आप कितना मुत्तफ़िक हैं ज़हीर साहब की राय से?
देखिए, मैं ज़हीर साहब की राय से पार्शली सिर्फ इस हद तक मुत्तफ़िक हूँ, क्योंकि हम इस सवाल को अप्रोच करते वक्त ये देखेंगे कि हमारे पास इस सवाल का जवाब देने के लिए, ये बड़ी पुरानी डिबेट है Entrepreneurship के लिटरेचर के अंदर अगर हम देखें। आपने मुझे एज एन एकेडमिशियन इंट्रोड्यूस करवाया है, हालांकि मैंने अपने करियर का आगाज़ एज एन एंटरप्रेन्योर किया था और उसके बाद कुछ साल अपना बिज़नेस चलाने के बाद फिर मैंने यानी जो है एकेडमिक्स को ज्वाइन किया और उसके बाद ज़्यादा Entrepreneurship जो है वो पढ़ी भी।
अच्छा, that's great.
तो इसमें तीन चीज़ों को देखना चाहिए। एक ये कि आम राय इस सवाल के बारे में क्या है, दूसरा ये कि लिटरेचर जो Entrepreneurship का है वो इसके ऊपर क्या कहता है, और तीसरी बात कि एम्पेरिकल एविडेंस क्या है इस हवाले से।
ठीक,
तो जो आम राय है वो राय वही है जो कि ज़हीर साहब ने बयान की है कि आम तौर पे यही समझा जाता है कि जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं ये एक स्पेसिफिक स्पीशी है, एक ख़ास ब्रीड है, यानी इस ये इस ब्रीड या स्पीशी से आपका ताल्लुक़ होता है तो आप कारोबार कर सकते हैं, वरना आप नहीं करते। ये आम राय है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि इस राय को लिटरेचर सपोर्ट करता है या प्रैक्टिस सपोर्ट करती है।
आम राय यही है।
अब अगर हम Entrepreneurship के लिटरेचर में आ जाते हैं कि जो लिटरेचर है, जो मुख्तलिफ मुहक्किक हैं तहकीक करने वाले, उन्होंने इसके बारे में क्या कहा है, तो लिटरेचर हमें बताता है कि आप जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो बॉर्न भी होते हैं और आप Entrepreneurship पढ़ा कर लोगों को एंटरप्रेन्योर बना भी सकते हैं।
ठीक, बना भी सकते हैं।
अच्छा, अब जो तीसरी चीज़ है कि एविडेंस क्या कहता है। अब हम अगर अच्छा अब एविडेंस एक तरह से लिटरेचर में रिफ्लेक्ट भी हो रहा होता है।
ठीक,
अब अगर हम प्रैक्टिस देखते हैं तो हमें बिल्कुल वाज़ेह ये नज़र आ जाता है इसमें कोई शक नहीं है कि जिस तरह ज़हीर साहब ने फरमाया कि जो बड़े बड़े नाम हैं, उन बड़े बड़े नामों की कहानियाँ जब पढ़ी जाती हैं या सुनाई जाती हैं तो उनसे यही तासुर मजबूत होता है कि एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो बॉर्न होते हैं। लेकिन असल में Entrepreneurship की जो प्रैक्टिस है वो बड़े नामों तक ही तो महदूद नहीं है, ये तो एक मुख्तलिफ़ सतहों पे ये किया जा रहा है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
तो अगर आप आम लेवल पे देखते हैं तो हम ये देखते हैं कि बहुत सारे जो आपके यानी Entrepreneurship की तालीम अगर हम देखें तो ये भी निस्बतन नहीं है। इससे पहले ये Entrepreneurship की के ब्रांड से पहले ये बिज़नेस एजुकेशन के नाम पर दी जाती रही है।
बिज़नेस एजुकेशन के नाम से, बिल्कुल।
तो अगर आप ये देखें कि जो बिज़नेस स्कूल्स हैं उनके ग्रेजुएट्स जो हैं जो वहाँ से निकले हैं, उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने बिज़नेस स्कूल ज्वाइन करने के बाद बिज़नेस करने का फ़ैसला किया। तो हमें जो एम्पेरिकल एविडेंस है वो ये कहता है कि एंटरप्रेन्योर्स बॉर्न भी होते हैं और जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको बनाया भी जा सकता है। आखिरी बात जो मैं यहाँ पर इस यानी रो में ये कहूँगा कि अगर आप वैसे भी स्टडी करते हैं ह्यूमन बींग्स को, तो अगर आप ये देखें तो इंसान जो होता है वो बहुत सारी जो पोटेंशियलिटीज़ हैं उनके साथ पैदा होता है।
हम्म
अब ये उसका माहौल है, अगर उसको एक ख़ास माहौल मिल जाता है तो उसकी बहुत सारी जो पोटेंशियलिटीज़ हैं वो सामने आ जाती हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है,
इसी तरह से और याद रखिए कि यही वो बिलीफ है जिसके तहत जो बिज़नेस स्कूल्स हैं या Entrepreneurship के स्कूल्स हैं वो वर्किंग कर रहे हैं कि लोगों में बेसिक पोटेंशियल है, जिस तरह रिस्क टेकिंग की एक पोटेंशियल है और इसके अलावा और चीज़ें हैं, अगर हम उनको एड्रेस कर लें तो आप लोगों को एंटरप्रेन्योर बना भी सकते
बिल्कुल ऐसा ही है, बना सकते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। और हमने यूजुअली अपने पहली वीडियोस में भी यही बात की थी कि टैलेंट कितना ही अच्छा और कितना ही फ़ाइन क्यों ना हो, लेकिन बहरहाल रॉ होता है और रॉ टैलेंट को एक ट्रेनिंग की और एक मेंटोरशिप की ज़रूरत होती है। आमना, आपकी तरफ आते हैं, आप तो ख़ुद एक एंटरप्रेन्योर हैं, आप ज़्यादा बेहतर बता सकती हैं कि आपकी राय में और आपके इर्द गिर्द जितनी एंटरप्रेन्योरियल कम्युनिटी है, आपने उसमें भी बहुत से लोगों को ऑब्जर्व किया होगा, आपकी क्या राय है, they are born और they can be made?
अच्छा Noreen, this this question goes way back. इसमें यही डिस्कशन बहुत अरसे से चली आ रही है कि जी entrepreneurs whether they are born or they are trained, ये ट्रेनिंग से भी बन सकते हैं। I believe that it's both ways.
अच्छा, ठीक।
अगर मैं अपने तजर्बे से आपसे बात करूं तो I belong to a business family.
ठीक।
I have grown up seeing my father, my mother, my grandparents, my uncles, everybody they running their own businesses. None of nobody in my family was from the job culture.
अच्छा।
So I grew up seeing everybody doing their own businesses. तो मुझे शुरू से ये कह लें कि जैसे एक ऑलरेडी इंसान के माइंड में ये चीज़ होती ही होती है कि जी eventually I have to be like them, मैंने अपना बिजनेस ही करना है।
ठीक।
जॉब कल्चर था ही नहीं, तो इसलिए उस तरफ माइंड ही नहीं गया।
ठीक।
एक चीज़ माइंड में थी। उसके बाद जब Entrepreneurship के ऊपर स्टडी किया और स्टडी के बाद जब ट्रेनिंग्स कुछ ली Entrepreneurship से रिलेटेड, तो ये पता लगा कि it has helped me a lot in polishing what I had. एक रॉ टैलेंट था, आपने रॉ टैलेंट की बात की, रॉ टैलेंट था, एक पोटेंशियल भी था, लेकिन वो सब ये कह लें कि बैक ऑफ द माइंड था, हिडन था।
बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक हो गया। बिल्कुल ऐसे।
थ्रू आउट देखते रहे, सीखते रहे सारा कुछ, लेकिन जिस वक्त पढ़ा और जिस वक्त ट्रेनिंग्स ली तो उस वक्त वो ज़्यादा बेटर तरीके से पॉलिश हुआ और ज़्यादा बेटर तरीके से पता लगा कि किस तरीके से of course you can be entrepreneurs too.
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन मेरे पास ऐसी एग्जांपल्स, मेरी अगर मैं एंटरप्रेन्योरियल कम्युनिटी की बात करूं या मैं अपने इर्द गिर्द बात करूं, आई हैव सीन पीपल जिनका बैकग्राउंड बिल्कुल एंटरप्रेन्योरियल नहीं है, they belong to job culture families, वो वहाँ से निकले, लेकिन पढ़ने के बाद या इर्द गिर्द देखने के बाद या किसको ही अपने पैशन को परसू करने के लिए देव कम अप बीइंग, उन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया कि जी हम बिजनेस करके देखते हैं whether we can do it or not, and they are doing excellent jobs in their own genres.
बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक।
जिसकी रीज़न ही ये है कि they had it in them. मतलब एक चीज़ है, आपने बिजनेस शुरू करना है तो उसके लिए ज़रूरी तो नहीं कि आपके अंदर हो तो आप कर सकते हैं, यू कैन, आप कोई भी कर सकते हैं, अपनी शॉप अपनी शॉप लें, बिजनेस स्टार्ट करें, आपका एक आइडिया है, innovate, make it and start selling. उसमें आपके जेनेटिक्स में एक चीज़ होना आपको हेल्प आउट ज़रूर कर सकता है, एक प्लस पॉइंट हो सकता है, ये कह लें कि एडवांटेज ज़रूर हो सकता है।
एक प्लस पॉइंट, एक एडवांटेज। हम्म। बिल्कुल।
But if you want to pursue your own passion, if you want to do something on your own, anybody can do it.
ठीक हो गया। ज़हीर साहब, आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे?
अब देखिए, इन्होंने मेरी बात को सेकंड ही किया एक्चुअली।
अच्छा,
इनके अंदर Entrepreneurship की तमाम क्वालिटीज़ मौजूद थी, माहौल मौजूद था। Entrepreneurship के जो जी, जो जो है ना बंदे के अंदर जरासीम मौजूद होने चाहिए।
बिल्कुल।
आप एजुकेशन और ट्रेनिंग से उसको बेहतर कर सकते हैं। आप उसको एक पर्टिकुलरली एक ट्रेनिंग देने के बाद उसको स्पेसिफिक फील्ड बता सकते हैं और उसको जो डे टू डे चैलेंजेस आते हैं, मसलन अकाउंटिंग के, मैनेजमेंट, इसमें आप उसको बेहतर कर सकते हैं।
ठीक। ठीक। ठीक।
मगर एंटरप्रेन्योर बनना, अभी वो थी, she was born entrepreneur और she belongs to, ठीक है ना, तो ये तो हमारा ये ये एक एग्जांपल है उसकी ट्रेनिंग्स ने इनको बेहतर कर दिया।
Because she she belongs to a family, entrepreneurial family.
अच्छा, अब अगर आपके अंदर वो टैलेंट ही नहीं है, ठीक है ना, अब आप आपके अंदर क्रिकेट खेलने का या बैट्समैन बनने का टैलेंट नहीं है, आप वो चाहे जावेद मियांदाद सिखाना शुरू कर दें और इमरान खान बॉलिंग सिखाना शुरू कर दें, you can not do it unless that talent is there.
बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक। ठीक। आमना कुछ ऐड करना चाह रही थी?
अच्छा ज़हीर साहब, आपने जो बात की उसके अंदर मैं सिंपल एक ये चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि ये बिल्कुल आपने ठीक, ये ठीक बात है कि अगर आप क्रिकेटर बन ही नहीं सकते तो आपको चाहे जावेद मियांदाद ट्रेनिंग दे दे, आप क्रिकेटर नहीं बन सकते। लेकिन अगर आप बनना चाहते हैं तो आप अपने पैशन को तो परसू करने के लिए मेहनत करेंगे ना। तो जो भी इंसान अपने पैशन को परसू करने के लिए मेहनत करेगा, ही will finally achieve.
बिल्कुल करें। अच्छा, अब इसमें दो बातें हैं। Entrepreneurship के हवाले से कमिटमेंट और पैशन तो बहुत ज़रूरी है, ठीक है, और अगर आप, और ये एंटरप्रेन्योर्स में आमतौर पे कमिटमेंट और पैशन, पैशन और लंबे रास्ते तक चलने का पेशेंस भी जो होता है ना, ये
True.
आम लोगों से ज़्यादा होता है, आम लोगों से ज़्यादा होता है।
भी आम लोगों से ज़्यादा होता है। और मैंने ये देखा है कि जो लोग, मतलब मेरी फैमिली में भी एंटरप्रेन्योर्स हैं, तो मगर वो बहुत सारे फेलियर्स के बाद भी वो गिरे, फिर खड़े हो गए, फिर गिरे, उनके अंदर वो पेशेंस भी होता है और वो पैशन भी होता है to be the boss of their own business.
इसकी बहुत बड़ी वजह ये भी है कि उनको सपोर्ट करने वाले बहुत सारे लोग होते हैं। मैं अगर आप मैं ज़्यादा बेहतर तरीके से आपको अपनी मिसाल दे के ही बात कर सकती हूँ, ऑब्वियस सी बात है कि इसके अंदर ये कि मैंने भी बहुत सारे गलत डिसीजंस लिए।
ठीक हो गया।
कई दफ़ा ऐसा हुआ कि मैंने रिस्क लिया जो कि नहीं हो सका, मैं जो है ना I failed in my decision making, loss भी हुआ, सारा कुछ हुआ स्टार्ट में। उसका सिर्फ ये आपकी बात का ये एडवांटेज ज़रूर है कि everybody supported me, my father, my mother, my family, they all said कि भाई जब बिज़नेस शुरू करते हैं तो ये सब होता है बेटे, you don't have to worry at all, दोबारा खड़े हो, दोबारा करो, थोड़ा लॉस हुआ है आगे प्रॉफिट भी होगा। ये सिर्फ एक सपोर्ट जो आपको एक माहौल से मिल जाती है ना, that that help.
हम कॉन्टेक्स्ट की बात कर रहे हैं और कॉन्टेक्स्ट बड़ा एक अहम टॉपिक है हमारा, हमने इसको भी लेके चल रहे हैं। और एक और बड़ा अहम टॉपिक है जिसको हम अपनी अगली वीडियो में डिस्कस करना चाह रहे हैं, और वो ये है कि हमारे माहौल में एक राय कायम हो गई, क्योंकि रिजवान साहब ने कहा कि हमने ये भी देखनी होती है कि एक जर्नल ओपिनियन क्या है। तो हमारे यहाँ कुछ जर्नल ओपिनियंस डेवलप हो जाती हैं कि कुछ सर्टन कास्ट ऐसी हैं कि जिनके जितने भी बच्चे होते हैं वो हमेशा बेहतरीन एंटरप्रेन्योर्स होते हैं। हम अपनी अगली वीडियो में ये दो बातें बड़ी अहम हैं, इनको डिस्कस करेंगे। नंबर एक, कॉन्टेक्स्ट, आपका एनवायरनमेंट, ख़ास तौर पर आपके बाज़ औक़ात ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं जो आपको एंटरप्रेन्योर बना देते हैं, शायद वो हालात ना होते तो आप एंटरप्रेन्योर ना होते, जिनको हम नेसेसिटी ड्रिवन Entrepreneurship में भी ले आते हैं। और दूसरा ये कि इस बात में कितनी सदाकत है, ये ये राय क्यों कायम हो गई है कि एक सर्टन कास्ट जो है वहाँ पे उन उनके जो बच्चे होते हैं वो बहुत अच्छे एंटरप्रेन्योर होते हैं। आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और इसी डिस्कशन को आगे कंटिन्यू करेंगे।